Hello everyone, welcome to Simputronix. आज के tutorial में मैं बताने जा रहा हूँ कि Gmail के अकाउंट में यानी कि Email आईडी में हम Signature लाइन ऐड कैसे करेंगे। Signature लाइन के साथ साथ उसमें कुछ इमेज भी हम ऐड कर सकते हैं। उसके लिए मैंने ये एक Email खोल रखा है Gmail का। इसमें आप देखें यहाँ पे सेटिंग का बटन है, इस सेटिंग बटन पे हम क्लिक करेंगे। इसके अंदर में ये और बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। हम सी ऑल सेटिंग जो सबसे ऊपर ही है इस पे क्लिक करेंगे। ये दूसरा विंडो ओपन हो गया। इस विंडो में सबसे नीचे जाएंगे। इसमें यहाँ पे देखेंगे आप, ये Signature के लिए दिया हुआ है ऑप्शन। इसमें लिखा हुआ है नो सिग्नेचर्स। हमें क्या करना है, न्यू Signature क्रिएट करना है, यानी क्रिएट न्यू पे हमें क्लिक करना पड़ेगा और Signature का हम नाम डाल सकते हैं। Signature का नाम हम जो भी डालना चाहते हैं वो डाल देंगे। ये माई Signature मैंने डाल दिया। क्रिएट पे क्लिक करेंगे। ये क्रिएट पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखें ये एक माई Signature करके ये अलग से बॉक्स क्रिएट हो गया और इसमें हमें जो भी डालना चाहते हैं वो उसको डालने के लिए हमारे पास एक विंडो आ गया। इसमें हमें जो भी टेक्स्ट लिखना चाहते हैं हम वो लिख सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ इसमें लिखना कि ग्रीन इनिशिएटिव जो होता है उसके लिए मैं एक मैसेज डालना चाहता हूँ। मैं मैसेज पहले डाल लेता हूँ, टाइप कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। ये एक मैसेज मैंने टाइप कर दिया। इसके ऊपर में मैं चाहता हूँ अपना Signature डालने के लिए। इसमें जो भी आप लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने Simputronix लिखा है। इसकी जगह पे आप चाहें तो अपना नाम लिख सकते हैं और अपना डेजिग्नेशन लिख सकते हैं और भी कुछ लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। यहाँ पे फ़ोन नंबर अपना डाल सकते हैं आप। और इसके बाद फिर ये जो मैसेज है वो आता है। और अगर आप चाहते हैं कि इस मैसेज के बाद एक इमेज या फिर इस मैसेज से पहले ही एक इमेज आ जाए तो ऐसा आप कर सकते हैं। वेब एड्रेस भी डाल सकते हैं और कोई लोगो डालना चाहते हैं, जैसे अगर कंपनी की Email आईडी है तो यहाँ पे लोगो हम डालेंगे कंपनी की। कुछ और इमेज डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। अब वो कैसे डालेंगे, यहाँ पे ये देखें इंसर्ट इमेज का बटन है। इन सब टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग्स भी आप कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करें और यहाँ पे देखें बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये टेक्स्ट के कलर्स भी चेंज कर सकते हैं। आप चाहें तो कुछ और कलर कर सकते हैं। जैसे ये देखें ग्रीन हाईलाइटेशन हो गया। जो भी इस टेक्स्ट को बड़ा छोटा जो भी करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। टेक्स्ट की यहाँ पे फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। इसके अंदर में आप चाहें तो किसी लिंक को भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ यहाँ पे एक लोगो इंसर्ट करना, तो यहाँ पे इंसर्ट इमेज पे क्लिक करेंगे और ये देखें यहाँ पे आ रहा है माई ड्राइव। अब यानी कि जो इस गूगल Email आईडी के अंदर में जो आपको पता है गूगल ड्राइव जो होते हैं, उस ड्राइव में कुछ अगर इमेज हो तो उसको यहाँ पे दिखाएगा। उसमें से अगर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा टैब है अपलोड का। यहाँ पे क्लिक करके आप अपने यहाँ से अपने कंप्यूटर से लिखा हुआ है select a file from your device, आपके डिवाइस से कोई इमेज इसमें डाल सकते हैं। दूसरा है वेब एड्रेस यूआरएल, कोई वेबसाइट का एड्रेस डाल के उसको यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अपने कंप्यूटर से एक इमेज ले लेता हूँ। जहाँ पे भी इमेज आपका सेव है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं।
अब ये देखिए मैंने इमेज सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करने के बाद ये अपलोड हो रहा है। ये इमेज देखिए अपलोड हो गया, ये स्क्रॉल करना पड़ रहा है, काफ़ी बड़ा इमेज था। एक्चुअली जिस साइज़ का इमेज होता है उसी साइज़ में इंसर्ट हो जाता है ये। अगर आप इमेज छोटा इंसर्ट करना चाहते हैं तो पहले ही आप उसको छोटा भी कर सकते हैं साइज़ को, और फिर उसके बाद इंसर्ट कर सकते हैं। अभी फिलहाल ये काफ़ी बड़ा इमेज इंसर्ट हुआ है क्योंकि ये इसका एक्चुअल साइज़ है। अब इस पर क्लिक करते ही देखें नीचे में एक ऑप्शंस के ड्रॉप डाउन खुल जा रहे हैं। इसमें तीन चार ऑप्शंस दिए गए हैं। एक तो है स्मॉल, मीडियम और लार्ज, और ये है ओरिजिनल साइज। जैसा मैंने बताया आपको ओरिजिनल साइज में ऑलरेडी इसमें आ चुका है ये, इसलिए ये ओरिजिनल साइज जो है हाईलाइट नहीं हो रहा है, इसको क्लिक करने की जरूरत नहीं है, ये ऑलरेडी ओरिजिनल साइज में है। और सबसे लास्ट ऑप्शन है रिमूव, इसको हटाने के लिए। अब क्या करते हैं, हमें किस साइज का रखना है, स्मॉल करना है, मीडियम करना है, लार्ज करना है। मैं स्मॉल करके देखता हूँ, ये देखें इतना छोटा हो गया। मीडियम कर देते हैं, लेकिन पहले इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद मीडियम पे क्लिक करेंगे, ये देखें मीडियम में इस तरह का हो रहा है। इस तरह कर सकते हैं। लार्ज करना चाहते हैं, ये लार्ज कर सकते हैं। तो आपको कैसा रखना है वो पहले यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। अब इसमें ये ऐड करने के बाद, SIGNATURE वगैरह डालने के बाद, ये पूरा डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पे इसकी सेटिंग्स और है SIGNATURE डिफॉल्ट्स। इस SIGNATURE डिफॉल्ट्स में आपको सेट करना है, पहला ऑप्शन है फॉर न्यू Email यूज, मतलब नया Email अगर भेज रहे हो तो उसके लिए यहाँ पे लिखा आ रहा है नो SIGNATURE, इसको आप सेलेक्ट करके माई SIGNATURE यानी कि जिस जो SIGNATURE का आपने नाम डाला है वो। दूसरा ऑप्शन है ऑन रिप्लाई या फॉरवर्ड यूज, यानी कि कोई आपके पास मेल आया है उसका रिप्लाई कर रहे हो या उसी को किसी और को फॉरवर्ड कर रहे हो, तो ऐसे में क्या होगा, नो SIGNATURE आ रहा है, इसको माई SIGNATURE, ये सेटिंग आप यहाँ से अप्लाई करेंगे और इसको यहाँ पे सेव चेंजेस करेंगे। सेव चेंजेस कर देते हैं, ये वापस मेल में आ गया। अब इसमें क्या करेंगे, कंपोज पे क्लिक करेंगे। अब देखें यहाँ पे जिसको भी भेजना है भेजिए, और जो आपने SIGNATURE डाला था वहाँ पे इंसर्ट किया था वो यहाँ पे अपीयर हो रहा है पहले ही, यानी मेल आप जो भी लिखेंगे वो यहाँ पे लिखेंगे, जिसको भेजना है वो डालेंगे, सब्जेक्ट लाइन में आप डालेंगे, यहाँ पे आप Email की डिटेल्स जो भी बॉडी में डालना है डाल सकते हैं। और ये आपका जो है SIGNATURE ऑलरेडी अपने आप ही यहाँ पे इंसर्ट हो गया। अब कोई भी मेल आप इसमें से करेंगे तो ये अपने आप अपीयर होगा और वो मैसेज जो आपने डाला है वो भी यहाँ पे अपीयर हो रहा है। एक यहाँ पे बटन भी आता है, ये आता है कि अगर इन केस ये वहाँ पे मैंने जो सेटिंग बताया था, मैं वापस खोल के बता देता हूँ। ये यहाँ पे हमने for new email use my signature, on reply और फॉरवर्ड में भी माई SIGNATURE, इसकी जगह पे अगर नो SIGNATURE रहता तो हम क्या करते, कंपोज में जाने पर ये अपने आप अपीयर नहीं होता। और फिर हमें यहाँ पे देखें इस बटन पे लाने पे कर्सर आ रहा है इंसर्ट SIGNATURE, इस पे क्लिक करने के बाद SIGNATURE आपका आ जाएगा। अब SIGNATURE कौन सा अपीयर करना है, हो सकता है कि आपने एक से अधिक SIGNATURE आपने बना रखे हो, मैंने यहाँ पे दिखाया ना, आप एक क्रिएट न्यू करके नया भी बना सकते हैं, यानी एक ही मेल के लिए एक से ज्यादा सिग्नेचर्स आप डाल सकते हैं। और जिसको भेजना हो उस टाइम पे आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा SIGNATURE आपको रखना है और कौन सा नहीं रखना है। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाई देता हूँ, सपोज करो यहाँ पे क्रिएट न्यू पे क्लिक कीजिए, एक और SIGNATURE का नाम डाल दीजिए।
ये डाल दिया, क्रिएट पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे सिंपली कुछ ऐसे ही टाइप कर देते हैं। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ थैंक्स एंड रिगार्ड। इसमें केवल थैंक्स एंड रिगार्ड आ रहा है, ये मैंने डाल दिया। और इसके बाद इसको अब यहाँ पे हम चेंज भी कर सकते हैं, चाहेंगे फॉर न्यू ईमेल मैं यहाँ पे चेंज भी कर सकता हूँ। आने लगा, अपीयर होने लगा। एक तो नो SIGNATURE है यानी कोई SIGNATURE नहीं रहेगा, दूसरा माई नेम है और एक माई SIGNATURE है। कौन सा रखना है न्यू ईमेल के लिए वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और ऑन रिप्लाई या फॉरवर्ड यूज के लिए आप कौन सा SIGNATURE रखना चाहते हैं, इसमें भी अपीयर हो रहा है। तो जो आप रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे सेव चेंज, यहाँ पे मैं आपको नो SIGNATURE करके दिखा देता हूँ। नो SIGNATURE पे कर दीजिए, दोनों सेव कर दीजिए। आपके पास SIGNATURE दो हो गए। अब जब कंपोज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखें, इससे पहले वाले में SIGNATURE अपीयर हो रहा था, लेकिन अब SIGNATURE अपीयर नहीं हो रहा है। आप यहाँ पे लाइए कर्सर, लाने के बाद आप यहाँ इंसर्ट पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे देखिए SIGNATURE के नाम आ रहे हैं, नो SIGNATURE यानी कोई SIGNATURE नहीं, ऑलरेडी टिक्ड है यानी कि SIGNATURE नहीं आ रहा है। माई नेम पे क्लिक करेंगे तो जिस जो भी इसमें सेव है वो चीज आएगा, और जो माई SIGNATURE पर करेंगे तो इसमें जो सेव है वो आएगा। मैं माई नेम वाले को दिखाता हूँ, ये देखिए सिर्फ इसमें थैंक्स एंड रिगार्ड लिखा था वही आया। यहाँ पे जाते हैं वापस माई SIGNATURE पे क्लिक करते हैं तो ये देखें उसमें जो लिखा है वो आ रहा है। तो SIGNATURE कौन सा रखना है, एक ही मेल के लिए दो SIGNATURE आप रख सकते हैं या दो से ज्यादा भी रख सकते हैं और क्रिएट कर सकते हैं। कौन सा कब यूज करना है वो आप खुद डिसाइड कर सकते हैं, यानी एक ही ईमेल आईडी आप चाहें तो मल्टीपल यूजेज में ले सकते हैं। आपको सिर्फ नीचे SIGNATURE लाइन चेंज करना है, यानी कि हो सकता है एक ही मेल को दो लोग यूज कर रहे हो तो दोनों अपना अलग अलग SIGNATURE, जैसे कंपनीज में ऐसा हो सकता है कि एक ही मेल को दो तीन लोग यूज कर रहे हो, तो जब जो यूज कर रहा है वो अपना SIGNATURE लाइन उस समय सेलेक्ट करेगा और वो अपीयर हो जाएगा और उसको सेंड कर देगा। तो इस तरह से आप SIGNATURE लाइन गूगल के Gmail अकाउंट में आप ऐड कर सकते हैं। थैंक यू, कीप वॉचिंग और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कुछ भी आपको कमेंट है वो दीजिए और आगे शेयर भी कीजिए। Thank you.